हेलो दोस्तों, मैं दीपेंद्र सिंह आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Radhey Study Hub में स्वागत करता हूं। जैसा कि हम लोग पढ़ रहे थे क्लास ट्वेल्थ के NCERT की समाकलन की 7.3 तक हम लोगों ने पढ़ लिया था। आज हम लोग पढ़ेंगे उसी के आगे 7.4। उसके उस 7.4 एक्सरसाइज में जो फार्मूले यूज होना है उन फार्मूलों को हमने इस तरफ लिख दिया है। जैसे जैसे क्वेश्चन बताते जाएंगे उनके फार्मूलों का भी प्रयोग कराते जाएंगे। देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन दिया गया है क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। जो क्वेश्चन फर्स्ट है वो आपका दिया गया है integration three x square, integration three x square upon x की power six plus one d x. देखेंगे इसको हम लिख सकते हैं integration three x square upon ये एक्स क्यूब का square plus one d x. इसमें क्या करेंगे, माना x की पावर थ्री, जो x की पावर थ्री है इसको बराबर मान लेंगे t के। फिर इसका अवकलन करेंगे तो जब इसका अवकलन हम लोग करेंगे तो इसका जो अवकलन होगा ये होगा three x square d x बराबर डी टी के। Three x square d x की जगह हम लिख सकते हैं डी टी, तो हो जाएगा integration three x square d x हटा के लिख देंगे डी टी, ये वन प्लस यहाँ पे रख देंगे टी, एक्स क्यूब बराबर था टी तो यहाँ टी लिखा तो आ जाएगा t square, one upon one plus x square formula होता है काहे का, टेन इनवर्स टी एक्स का, एक्स की जगह पर दे रहा है टी तो प्लस सी, तो ये बन जाएगा टेन इनवर्स टी की जगह रखेंगे कितना, टी बराबर दे रहा था एक्स क्यूब तो यहाँ पे रखेंगे एक्स क्यूब प्लस सी। और इस प्रकार जो क्वेश्चन नंबर हमारा फर्स्ट था वो कंप्लीट हो गया। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की ओर। दूसरा नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या दे रहा है। सेकंड नंबर क्वेश्चन दे रहा है integration d x upon under root one plus four x square. इसको देखो कैसे सॉल्व करते हैं, d x upon integration one plus इसको लिख सकते हैं टू एक्स का होल स्क्वायर। अब देखो one upon one plus under root के अंदर वन प्लस एक्स स्क्वायर, ये हमें मिल रहा है ये वाला फार्मूला। बस यहाँ पे वन की जगह पे क्या दे रहा है, ए दे रहा है। अगर यहाँ पे वन का स्क्वायर कर दें तो ये ए स्क्वायर है प्लस एक्स स्क्वायर, और एक्स की जगह पे क्या दे रहा है, जहाँ इसमें एक्स दे रहा है वहाँ इसमें दे रहा है टू एक्स। तो फार्मूला लगाएंगे होता है log x plus under root x square plus a square. तो एक्स की जगह पे रखेंगे टू एक्स प्लस है under root x square plus a square, तो एक्स स्क्वायर की जगह इसका स्क्वायर, तो इसका स्क्वायर करेंगे आएगा four x square plus one का स्क्वायर की जगह वन प्लस सी। पीछे हम जितने लेक्चर पढ़े थे उसमें हम बता चुके थे कि जो एक्स के गुणा में होता है वो कहाँ पे आ जाता है, भाग में, तो टू ये मल्टीप्लाई में है तो टू कहाँ पे आ जाएगा, डिवाइड में। और इस प्रकार ये क्वेश्चन सेकेंड भी हमारा क्या हुआ, कंप्लीट हो गया।
बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर। थर्ड नंबर क्वेश्चन देखते हैं, हमारा दिया गया है integration one upon under root two minus x का होल स्क्वायर प्लस वन। अब अगर इसको हम एक्स माने तो ये एक्स स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर वही वाला फार्मूला बन जाएगा जो अभी लगाया था। क्या लगाया था हम लोगों ने, उसको लगाया था लॉग एक्स, एक्स की जगह दे रहा है two minus x plus under root a square plus x square, यही तो दे रहा है a square plus x square या x square plus a square. तो एक्स स्क्वायर की जगह रखेंगे टू माइनस एक्स का स्क्वायर और प्लस ए स्क्वायर, तो वन का स्क्वायर वन, एक्स के गुणा में कितना है माइनस वन, तो यहाँ पे माइनस आगे आ जाएगा और यही हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया। क्वेश्चन नंबर थर्ड हमारा कंप्लीट हो गया। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। फोर नंबर क्वेश्चन कह रहा है integration one upon under root nine minus twenty five x square d x. इसको देखो सॉल्व करते हैं, ये आ जाएगा वन अपॉन अंडर रूट ये थ्री का स्क्वायर माइनस फाइव एक्स का होल स्क्वायर। अब देखो ये कौन सा फार्मूला बन रहा है, ये बन रहा है ये वाला a square minus x square का अंडर रूट। तो इसका क्या होगा, sine inverse x upon a, तो एक्स की जगह कितना रखेंगे फाइव एक्स अपॉन ए की जगह कितना रखेंगे थ्री प्लस सी, एक्स के गुणा में कितना है पाँच, कहाँ पे आ जाएगा भाग में, और इस प्रकार ये हमारा क्या हो गया आंसर हो गया। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। फाइव नंबर देखते हैं क्वेश्चन क्या दे रहा है। फाइव नंबर क्वेश्चन हमारा दे रहा है three x upon integration three x upon कह रहा है two one plus two x की power four, one plus two x की पावर फोर डी एक्स ये दे रहा है। इसमें अगर हम लोग तीन को बाहर कर लें तो integration x d x upon आ जाएगा one plus root two x square का होल स्क्वायर डी एक्स। इसको हम लोग टी मानेंगे, माना root two x square equal t. अवकलन करेंगे, जब इसका अवकलन करेंगे हम लोग तो अवकलन जो इसका होगा, घात आगे आती है तो घात आगे आएगी तो ये हो जाएगा टू रूट टू, एक घात कम हो गई बचेगा एक्स डी एक्स बराबर डी टी के। तो एक्स डी एक्स हमें चाहिए केवल क्या, एक्स डी एक्स, तो एक्स डी एक्स बराबर आ जाएगा one upon two root two d t. अब देखो क्या करेंगे, इसको एक्स डी एक्स हटा देंगे और इसकी जगह लिख देंगे one upon two root two, बाहर था थ्री तो आ जाएगा थ्री अपॉन, इसकी जगह डी टी और ये वन प्लस इसकी जगह लिख देंगे टी स्क्वायर तो ये आ जाएगा टी स्क्वायर, ये आएगा three upon two root two.
ये होता है टेन इनवर्स एक्स का फार्मूला, मतलब एक्स की जगह दे रहा है टी तो आ जाएगा टी। अब इसकी जगह टी की जगह टी की वैल्यू रख देंगे जो ये दे रहा था, तो ये आंसर आ जाएगा three upon two root two tan inverse T की जगह वैल्यू रखेंगे root two x square plus c, और यही हमारा क्या है, इस क्वेश्चन का आंसर है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। सिक्स नंबर देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है। सिक्स नंबर क्वेश्चन कह रहा है x square upon one minus x की पावर सिक्स डी एक्स। देखो इसको क्या करेंगे, ये एक्स स्क्वायर बना रहने दो, इसको लिख सकते हैं वन माइनस एक्स क्यूब का होल स्क्वायर डी एक्स, ये लिख सकते हैं। इसको मानेंगे हम लोग टी, माना एक्स क्यूब इक्वल टी, घात आगे आएगी एक घात कम हो जाएगी, डी एक्स बराबर डी टी के, तो एक्स स्क्वायर डी एक्स बराबर आ जाएगा one upon three d t के। अतः एक्स स्क्वायर डी एक्स हटा के लिख देंगे one upon two one upon three, इसकी पूरी की जगह d t upon one minus ये हो जाएगा टी स्क्वायर। अब देखो ये जो फार्मूला बनेगा वो ये बन जाएगा one upon a square minus x square का, इसका होता है वन अपॉन टू ए, तो one upon three into one upon two a, ए की जगह कितना दे रहा है वन, इंटू होता है लॉग ए प्लस एक्स, तो ए की जगह दे रहा है वन प्लस एक्स की जगह पे t upon a minus x, तो one upon t plus c, ये हो जाएगा वन अपॉन थ्री टू जा six log one plus t, t की वैल्यू रखेंगे, टी की वैल्यू कितनी दे रहा है एक्स क्यूब, तो यहाँ x cube upon one minus x cube plus c, और ये हमारा क्या हो गया आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। तो इस प्रकार क्वेश्चन नंबर जो हम लोगों का सिक्स था वो भी हम लोगों का कंप्लीट हो गया। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर और देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन क्या दे रहा है। क्वेश्चन नंबर जो सेवन है वो दे रहा है integration root x minus one upon under root x square minus one d x, ये हम लोगों को दिया गया, सॉरी ये एक्स था केवल। क्या करेंगे अलग अलग भाग देंगे, तो x upon under root x square minus one d x minus one upon under root x square minus one d x, ये बन जाएगा। अब इसको देखो ध्यान दो जरा, ये आएगा इसमें अगर हम मान लें, इसको मान लें टी, माना एक्स स्क्वायर माइनस वन बराबर टी, पहले चाहे इसको सॉल्व कर लो, integration x upon under root x square minus one d x. अब देखो ये वाला देखेंगे कौन सा फार्मूला बन रहा है, ये x square minus a square का अंडर रूट का, तो ये क्या होता है लॉग एक्स, तो log एक्स एक्स की जगह पे एक्स है, फिर plus under root x square minus a square, तो एक जगह दे रहा है वन, तो ये आ जाएगा ये। इसका करेंगे तो इसमें मानेंगे माना एक्स स्क्वायर माइनस वन बराबर टी के। अवकलन जब करेंगे तो अवकलन करने पर देखेंगे क्या आएगा, एक्स स्क्वायर करेंगे घात आगे आ जाती है, एक घात कम हो जाती है, तो ये हो जाएगा टू एक्स डी एक्स बराबर डी टी के। तो एक्स डी एक्स बराबर आएगा one upon two d t के। अतः ये जो होगा एक्स डी एक्स वहाँ पे लिख देंगे one upon two d t, इतने को हमने माना था टी, तो ये आ जाएगा रूट टी माइनस ये पूरा लिख देंगे log x plus under root x square minus one plus c, और वन अपॉन रूट टू तो वन अपॉन टू ये ऊपर जाएगा टी की power minus one upon two d t minus log x plus under root x square minus one plus c. जब इसको सॉल्व करेंगे तो पता है क्या होगा, वन अपॉन टू, इसमें एक घात जोड़ेंगे तो बचेगा एक बटे दो, एक बटे दो का मतलब होता है अंडर रूट, तो अंडर रूट टी बचेगा, और टी की जगह हम लोग क्या लिखेंगे, टी बराबर था एक्स स्क्वायर माइनस वन के, तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस वन, नीचे भी आएगा एक बटे दो, जो घात आती है इसको सॉल्व कर लेना, पीछे बता दिया है जगह की कमी के कारण थोड़ा हम शॉर्ट में किए दे रहे हैं। X plus under root x square minus one plus c, ये दो से दो कट जाएगा, आंसर आ जाएगा x square minus one minus log x plus under root x square minus one plus c, और यही हमारा क्या है, आंसर है। सेवन नंबर क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की ओर। एट नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या दे रहा है। एट नंबर क्वेश्चन दे रहा है x square upon integration x square upon under root x की पावर सिक्स प्लस ए की पावर सिक्स डी एक्स। इसको हम लोग लिख सकते हैं x square upon under root, इसको लिख सकते हैं एक्स क्यूब का स्क्वायर प्लस इसको ए क्यूब का स्क्वायर डी एक्स। इसको मानेंगे टी, माना एक्स क्यूब इक्वल टी के, अवकलन करेंगे, जब अवकलन करेंगे तो इसका आएगा three x square d x बराबर डी टी के, तो एक्स स्क्वायर डी एक्स बराबर one upon three d t. अतः X square d x हटा के लिख देंगे one upon three d t, इसकी जगह लिखेंगे अंडर रूट, यहाँ पे क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे टी, तो ये हो जाएगा टी स्क्वायर प्लस यहाँ पे ए क्यूब का स्क्वायर। इसको अगर पूरे को ए मान लें, इसको एक्स मान लें, तो one upon under root x square plus a square formula बन गया आपका ये, जो कि होता है one upon three log x, x की जगह दे रहा है t plus under root x square plus a square, तो इसका स्क्वायर करेंगे टी स्क्वायर और ए स्क्वायर मतलब इसका स्क्वायर करेंगे ए की पावर सिक्स, बराबर आएगा one upon three log t की वैल्यू रखेंगे। अब टी की वैल्यू क्या दे रहा था, एक्स क्यूब, तो ये हो जाएगा x cube plus under root t square, मतलब टी की जगह एक्स क्यूब और एक्स क्यूब का स्क्वायर करेंगे तो एक्स की पावर सिक्स प्लस ए की पावर सिक्स प्लस सी, और ये हमारा आ गया क्वेश्चन नंबर एट का आंसर। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर, देखते हैं नाइन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है। नाइन नंबर क्वेश्चन कह रहा है आपसे integration sec square x upon sec square x upon under root tan square x plus four d x, integration sec square x upon, इसमें देखो हम लोग क्या करेंगे, माना टेन एक्स बराबर टी, क्योंकि अगर टेन को हम लोग टी मान लेंगे तो टेन का अवकलन जो होता है वो होता है सेक स्क्वायर एक्स, और sec square x d x आ जाएगा। इसका करेंगे अवकलन, जब इसका अवकलन करेंगे तो टेन का होगा sec square x d x बराबर डी टी के, अतः sec square x d x या लिख देंगे डी टी अपॉन, यहाँ हो जाएगा अंडर रूट, इसकी जगह रखेंगे हम लोग टी, टी का स्क्वायर प्लस, अब चार जो है चार की जगह पे क्या लिखेंगे दो का स्क्वायर, तो ये आ जाएगा दो का स्क्वायर। ये फिर फार्मूला यही बन गया ये आपका, तो ये होता है log x plus under root x square plus a square, मतलब दो का स्क्वायर चार प्लस सी। वैल्यू रखेंगे लॉग टी की जगह रखेंगे कितना टेन एक्स, तो ये आ जाएगा tan x plus under root, यहाँ पे टेन रखेंगे tan square x plus four और प्लस सी, और ये हमारा क्या हो गया आंसर हो गया क्वेश्चन नंबर नाइन का। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की ओर। टेन नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, देखते हैं दस नंबर क्वेश्चन क्या दे रहा है। दस नंबर जो आपका क्वेश्चन है वो आ रहा है under root one upon under root x square plus two x x square plus two x plus two d x. देखो इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं हम लोग one upon x square plus दो को लिख सकते हैं एक प्लस एक, एक और एक क्या हो जाएगा, वही दो हो जाएगा। इसको देखो, इसको अगर हम स्क्वायर कर दें तो क्या x प्लस वन का स्क्वायर ये बन जाएगा, x square plus one square plus two x, ये पूरा यही बनेगा, मतलब इसकी जगह हम लोग लिख सकते हैं एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर। तो ये हो जाएगा one upon under root x plus one का whole square plus one one मतलब वन का स्क्वायर। इसको इतना किया, ये फार्मूला फिर यही बन गया, तो आ जाएगा क्या, लॉग एक्स, एक्स की जगह दे रहा है x plus one plus under root x square, तो इसका करेंगे एक्स प्लस वन का square plus one plus c log x plus one. क्या ये पूरा इसको लिख सकते हैं, ये पूरा ये, ये दो इसके बराबर है और ये इसके बराबर हो, क्या ये इसके बराबर है? इसकी जगह हम लोग क्या लिख सकते हैं, इस पूरे की जगह ये लिख सकते हैं, तो लिख देंगे under root x square plus two x plus two plus c. इस नंबर, इस प्रकार क्वेश्चन नंबर दस भी हमारा कंप्लीट हो गया। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की ओर, देखते हैं इलेवन नंबर क्वेश्चन क्या दे रहा है। इलेवन नंबर क्वेश्चन कह रहा है one upon under root nine x square plus six x plus five d x. इसको भी सेम ऐसे ही तोड़ेंगे, वन अपॉन इंटीग्रेशन इसका स्क्वायर मतलब तीन एक्स का स्क्वायर प्लस इसको पाँच को लिख सकते हैं वन प्लस फोर और plus six x d x. अब देखो ये a square plus b square plus two a b, मतलब ये बन जाएगा थ्री एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर। तो integration one upon under root three x plus one का होल स्क्वायर, ये बन जाएगा दो का स्क्वायर। ये जिसको समझ में नहीं आया वो समझ लें कैसे करते हैं। देखो ये पाँच था, ये पाँच का पाँच बना रहने दो, कुछ ना करो इसमें। हमारा दिया था nine x square plus six x plus five, इसको इस रूप में हमने कैसे तोड़ा, अगर डायरेक्ट आपको समझ में नहीं आया तो देखो इसका तरीका समझ लो। ये देख रहे हैं पूरा वर्ग बन रहा है, मतलब ए स्क्वायर तो ये मिल रहा है। इसको देख रहा है, इसको लिख लो टू इंटू और एक दूसरा भाग लिख लो थ्री एक्स, तो ए स्क्वायर मिल रहा है प्लस टू ए मिल रहा है, टू ए बी होता है तो बी की जगह वन करें तभी तो ये तीनों इतने बराबर होंगे। तो a square plus b square, b की जगह ये वन है तो वन का स्क्वायर, और वन जब इससे कम हो गया तो क्या बचेगा फोर, फोर क्या लिख सकते हैं हम लोग दो का स्क्वायर। इस प्रकार ये बन गया। अब ये फिर फार्मूला यही वाला बन गया, तो वही तरीका होता है क्या, लॉग एक्स, एक्स की जगह पर दे रहा है three x plus one plus under root a square होता है under root x square plus a square, तो इसका स्क्वायर करेंगे तो वही थ्री एक्स प्लस वन का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर प्लस सी। बता चुके हैं यदि एक्स के कुछ गुणा में है तो भाग में आ जाता है, भाग में होता है तो गुणा में आ जाता है। तो one upon three log three x plus one plus, क्या ये पूरा ये सेम है, और इसकी जगह हम लोग ये लिख सकते हैं और इसकी जगह पर ये लिख सकते हैं, मतलब इस पूरे की जगह पे ये लिख सकते हैं, तो वही लिख दो पूरा nine x square plus six x plus five plus c, और ये हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया। क्वेश्चन नंबर इलेवन कंप्लीट हो गया। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन के बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की ओर। देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या है। ट्वेल्व क्वेश्चन है under one upon under root x minus one, x minus one और x minus two d x. देखो इसको कैसे सॉल्व करते हैं। सबसे पहले तो इसका अंदर मल्टीप्लाई कराएंगे, मल्टीप्लाई कराएंगे तो एक्स का एक्स में एक्स स्क्वायर, एक्स का वन में माइनस एक्स, इसका इसमें माइनस टू एक्स, इसका इसमें प्लस के टू डी एक्स। तो वन अपॉन इंटीग्रेशन ये एक्स स्क्वायर माइनस दो एक तीन एक्स प्लस दो डी एक्स। अब हम लोग देख रहे हैं कि क्या मिल रहा है, अभी तक तुम्हें कुछ समझ में आ रहा था, आपकी कुछ समझ में नहीं आ रहा। तो क्या करेंगे, इस x वाले का गुणांक लो, x वाले गुणांक है माइनस तीन या तीन ले लो, और जितना गुणांक हो उसमें से कितने का भाग दे दो, दो का भाग दे दो। जितना आए इसका स्क्वायर जोड़ दो, इसका स्क्वायर घटा दो। बात समझना, जब आपको पूर्ण वर्ग बनाना ना समझ में आए, क्लास टेंथ में पढ़ाया गया होगा पूर्ण वर्ग द्विघात समीकरण में, तो करते क्या है कि इस संख्या को पूरे को लेंगे, इसमें x का वाल का हम गुणांक लेंगे, ठीक है, और उससे क्या करेंगे, दो से भाग देंगे, जितना आएगा उसका स्क्वायर जोड़ेंगे, उसका स्क्वायर घटाएंगे। तो तीन बटे दो आया तो तीन बटे दो का स्क्वायर हमें जोड़ना है, तो under root x square plus तीन बटे दो का स्क्वायर हम लोग जोड़ेंगे, और जितना जोड़ते हैं उतना ही हमें घटाना पड़ेगा, तो इसमें घटा दो तीन बटे दो का स्क्वायर, तो तीन का स्क्वायर नौ, दो का स्क्वायर चार, into d x, integration one upon. अब ये हमेशा याद रखना कि ये जो बनेगा फार्मूला, ये ए हो गया और ये बी हो गया, यहाँ माइनस है तो ए माइनस बी का फार्मूला बनेगा। ए की जगह रखा एक्स, बी की जगह रखा तीन बटे दो का होल स्क्वायर। इसमें देखो चार दूनी आठ, नौ माइनस के और आठ प्लस के आएंगे, तो नौ में आठ जाएंगे, बचेगा माइनस एक बटे चार, और माइनस एक बटे चार को लिख सकते हैं माइनस एक बटे दो का होल स्क्वायर डी एक्स। ये वाला आपका फार्मूला बन गया। जब ये फार्मूला बन गया तो लगाएंगे लॉग एक्स, एक्स की जगह रखेंगे x minus three by two plus under root x square minus a square, तो इसका square x minus three by two का whole square minus one by two का होल स्क्वायर डी एक्स।
ट्वेल्व की जगह थर्टीन नंबर बता दिया क्वेश्चन, ट्वेल्व बाद में बता देंगे। अब देखो समझो इसको, इसको ये दे रहा है log x minus three by two plus, और ये पूरा जो था वो ये इसी का तो रूप था, तो इसकी जगह पे पूरे की जगह पे हम लोग ये डायरेक्ट लिख सकते हैं, ठीक है। या ये ना लिखो तो आप ये लिख दो, तो ये लिख दो सीधे under root x square minus three x plus two और प्लस सी, और ये हो गया थर्टीन नंबर क्वेश्चन का आंसर। हम लोग पढ़ते हैं कौन सा, twelve number question, question number बारह। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको समझ में आ रहा होगा। जिसको भी कोई दिक्कत हो रही समझने में तो वीडियो को क्या करेंगे, रिवर्स करके फिर से देखेंगे, समझ में आ जाएगा। फिर भी कोई दिक्कत होती है तो कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करेंगे, कमेंट के हिसाब से हम आपको इसको दोबारा भी बता देंगे। क्वेश्चन नंबर पढ़ते हैं ट्वेल्व, ट्वेल्व देखते हैं, अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर बारह। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन कह रहा है one upon under root seven minus six x minus x square, seven minus six x minus x square d x. इसको देखो क्या करेंगे, इसमें हम एक्स अब माइनस कॉमन ले लो, माइनस जब कॉमन लेंगे तो ये प्लस का हो जाएगा, ये प्लस का हो जाएगा, ये सेवन माइनस का हो जाएगा डी एक्स। अब ये इंटीग्रेशन वन अपॉन, हमने बताया था जोड़ने घटाने के लिए क्या करते हैं, एक्स का गुणांक लेते हैं, एक्स का गुणांक दे रहा है छः, इसमें बताया था दो का भाग देते हैं, दो का भाग देंगे तो बचेगा तीन, जितना बचता है उसका स्क्वायर जोड़ते हैं, उसका स्क्वायर घटाते हैं। तो देखो भैया एक्स स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर यहाँ जोड़ेंगे, तीन का स्क्वायर प्लस सिक्स एक्स। अब जब तीन का स्क्वायर जोड़ा है तो तीन का स्क्वायर घटाएंगे तो तीन का स्क्वायर मतलब नौ घटा देंगे। यहाँ तक बात क्लियर हुई, ठीक। इसके बाद बढ़ते हैं आगे तो देखते क्या है, इंटीग्रेशन ये माइनस ये बन जाएगा, बताया था यहाँ पे अगर प्लस चिन्ह है तो ये ए प्लस बी का फार्मूला बनेगा, बी की जगह रखेंगे तीन, और अगर यहाँ माइनस होता तो ये माइनस बी का फार्मूला बनता। ये बनेगा नौ सात सोलह, सोलह की जगह क्या लिखेंगे, चार का स्क्वायर डी एक्स। क्या करेंगे अब इस माइनस के अंदर जब गुणा करेंगे, ब्रैकेट खोलेंगे तो ये प्लस का हो जाएगा चार का स्क्वायर, ये माइनस का हो जाएगा एक्स प्लस थ्री का whole square d x. Formula हमारा कौन सा बन गया अंडर रूट के अंदर, ये बन गया साइन वाला फार्मूला। ये तो क्या होता है, ये ये होता है sine inverse x upon a, तो एक्स की जगह दे रहा है एक्स प्लस थ्री, ए की जगह दे रहा है चार और प्लस सी, और यही हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया। इस प्रकार क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व भी कंप्लीट हो गया है, थर्टीन इसके पहले बता चुके हैं। क्वेश्चन नंबर बढ़ते हैं हम लोग फोर्टीन की ओर।
Question number fourteen, question number fourteen जो है वो क्वेश्चन नंबर थर्ड ट्वेल्व की तरीके ही है। दे रहा है इंटीग्रेशन वन अपॉन अंडर रूट में eight plus three x minus x square, three x minus x square d x. इसके बाद इसको करेंगे वन अपॉन इंटीग्रेशन, इसमें माइनस फिर कॉमन लेंगे, जैसे भी ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन में किया था सेम वैसे ही करेंगे। तो इसमें माइनस कॉमन लेंगे तो ये एक्स स्क्वायर ये आएगा माइनस के थ्री एक्स माइनस के एट और ये डी एक्स। फिर वही तरीका एक्स के आगे देख रहे हैं तीन है, तीन में दो का भाग देंगे थ्री बाई टू आएगा। इसका स्क्वायर जोड़ना है और इसका स्क्वायर हम लोगों को घटाना है, तो वन अपॉन माइनस के एक्स स्क्वायर, तो तीन बटे दो का स्क्वायर जोड़ दिया, माइनस थ्री एक्स माइनस ये आठ था, इसका स्क्वायर घटाएंगे तीन त्रिक नौ और बटे दो दूनी चार डी एक्स। इसको हम लोग सॉल्व करेंगे वन अपॉन अंडर रूट, इसको हम लोग बत, हम बता चुके हैं कि यहाँ पे अगर माइनस होगा तो ये ए माइनस बी का फार्मूला, तो बी की जगह दे रहा है तीन बटे दो का होल स्क्वायर, ये आएगा आठ चौको बत्तीस और बत्तीस में नौ जाएंगे, नौ जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा इकतालीस, तो माइनस के इकतालीस, तो माइनस तो ये आ गया इकतालीस का मतलब हम इसको लिख सकते हैं रूट इकतालीस बटे दो का होल स्क्वायर और डी एक्स। फिर वही तरीका माइनस का अंदर जब गुणा करेंगे तो माइनस का जब अंदर गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा पॉश plus under root forty one upon two का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा माइनस का, तो माइनस के x minus three by two का होल स्क्वायर डी एक्स। ये फार्मूला फिर वही बन गया साइन वाला, बता चुके हैं, पीछे भी क्वेश्चन फार्मूले से कर चुके हो। तो साइन इनवर्स एक्स, एक्स की जगह दे रहा है x minus three upon two upon a, a की जगह root forty one upon two plus c. ठीक है, क्या करेंगे इसके बाद, इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसमें ऊपर एलसीएम लेंगे, जब ऊपर एलसीएम लेंगे तो आएगा साइन इनवर्स, दो एलसीएम लिया, जब दो का एलसीएम लेंगे तो दो का इधर गुणा हो जाएगा टू एक्स माइनस थ्री और नीचे आपको दे रहा है रूट इकतालीस बटे दो। अब ध्यान से समझने की बात है, ये दो से दो कट जाएगा, ये आएगा sine inverse two x minus three upon root forty one plus c, और यही हमारा क्या है फोर्टीन नंबर क्वेश्चन का आंसर है।
बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की ओर, देखते हैं फिफ्टीन नंबर क्या दे रहा है। फिफ्टीन नंबर दे रहा है integration one upon under root x minus a x minus b d x. Integration one upon under root, इसका गुणा करेंगे एक्स स्क्वायर, इसका इसमें गुणा करेंगे आएगा ए एक्स, इसका इसमें गुणा करेंगे बी एक्स, ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस के ए बी और d x. Integration one upon under root x square, इसमें कॉमन दोनों में मिल रहा है एक्स, एक्स जब इसमें कॉमन ले लेंगे तो बचेगा ए प्लस बी और ये था प्लस के ए बी। अब इसको दो घात समीकरण में कैसे बने बनाएंगे, क्वाड्रेटिक इक्वेशन में तो बता चुके हैं, एक्स के जो आगे दिया गया होता है उसमें दो का भाग दे के उसका स्क्वायर जोड़ देते हैं और उसका स्क्वायर घटा देते हैं। तो बस यही करना है। क्या करेंगे इसमें, x square plus a plus b upon two का स्क्वायर हम लोगों ने जोड़ दिया, और जब इतना जोड़ा है तो हमें इतना ही क्या करना पड़ेगा, इतने का स्क्वायर घटाना पड़ेगा। तो इसका स्क्वायर हम लोग घटाएंगे किसका, a minus b upon two का होल स्क्वायर। इसको हम बता चुके हैं कि ये क्या होता है, ए यहाँ पे अगर माइनस है तो ये माइनस का ए माइनस बी का होता है, अगर यहाँ प्लस होता है तो ए प्लस बी का होता है। बी क्या होता है, a plus b upon two, इतने का स्क्वायर। इसमें देखो इसको करेंगे तो ए बी माइनस, ऊपर स्क्वायर खोलेंगे a square plus b square minus two a b, और नीचे जब खोलेंगे तो आएगा फोर और इंटू डी एक्स, ये वन अपॉन है। Integration one upon under root, ये आएगा x minus a b upon two का होल स्क्वायर प्लस, इसमें चार एलसीएम लेंगे तो ये आएगा फोर ए बी माइनस का अंदर गुणा करेंगे minus a square minus b square plus two a b. तो ये आ जाएगा जो आपका इंटीग्रेशन इधर किए दे रहे हैं one upon under root x minus a b upon two का होल स्क्वायर प्लस ये ए प्लस बी था।
तो यहाँ पे माइनस आएगा, तो चार में दो जाएंगे बचेगा प्लस के टू ए बी। फिर इसमें माइनस कॉमन अगर लेंगे तो ये प्लस का हो जाएगा A square plus B square, और ये हो जाएगा जब प्लस के टू ए बी बचेगा तो आ जाएगा टू ए बी, वो भी माइनस के हो जाएगा क्योंकि माइनस कॉमन ले लिया, upon four into d x. ये जो आएगा one upon under root x minus A B upon two का होल स्क्वायर माइनस ये आएगा क्या आएगा, ऊपर आ रहा है बन रहा है ए माइनस बी का होल स्क्वायर, नीचे बन रहा है दो का स्क्वायर, तो इस पूरे को ऐसे लिख देंगे हम लोग। ये बन गया कौन सा फार्मूला, ये बन गया under root x square minus A square का। लगाएंगे क्या होता है log x minus A x, तो एक्स की जगह रखेंगे x minus A B upon two और प्लस अंडर रूट ये पूरा लिख देते हैं। अब इस पूरे को लिखेंगे तो यहाँ पे क्या आएगा, x minus A B upon two का whole square minus A minus B upon two का होल स्क्वायर प्लस सी। ये ए प्लस बी है, तो यहाँ पे भी क्या होगा A plus B by two, और ये आपका जो है वो क्या आ गया, इसका आंसर आ गया। इस पूरे की जगह हम लोग चाहें तो ये लिख सकते हैं, तो इस पूरे की जगह हम लोग इसको भी लिख देंगे क्योंकि इसी की जगह पे ये पूरा बना हुआ है। ठीक है, उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा, नहीं समझ में आया तो इस बार दोबारा से इसको देख सकते हो। ये था क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की ओर। सिक्सटीन नंबर देखो क्वेश्चन क्या दे रहा है। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है four x plus one integration four x plus one upon under root two x square plus x minus three d x, ये दे रहा है क्वेश्चन। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, पीछे की तरीके हम देख रहे हैं। इसको अगर टी मानेंगे तो इसका अवकलन जो आएगा ये ऊपर वाला आ जाएगा। तो क्या करेंगे, माना two x square plus x minus three equal t, ठीक है। तो अब इसको करेंगे तो ये आएगा, अवकलन करेंगे। अवकलन में हम जैसा कि हमें पता है कि घात आगे आती है तो दो आगे आएगा, दो दूनी चार एक्स प्लस एक्स करते हैं वन, इसका आएगा जीरो, जीरो को ना लिखो, डी एक्स बराबर डी टी, तो four x plus one d x की लिख देंगे डी टी। तो integration d t upon integration under root इतने बराबर लिया है टी, तो यहाँ पे टी आएगा, अंडर रूट है मतलब पावर एक बटे दो, ये पावर ऊपर जाएगी माइनस के एक बटे दो डी टी। समाकलन में पता है कि पावर में क्या करते हैं, एक जोड़ देते हैं, तो इसमें एक जोड़ देंगे, नीचे वही माइनस एक बटे दो प्लस वन प्लस सी, तो ये आ जाएगा दो एक कम दो में एक जाएगा, एक बटे दो बचेगा, नीचे वही एक बटे दो आ जाएगा प्लस सी। एक बटे दो का मतलब होता है अंडर रूट टी है, टी की वैल्यू थी two x square plus x minus three, और ये भी दो ऊपर चला जाएगा तो आ जाएगा टू प्लस सी, और ये हो गया हमारा सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन का आंसर। हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की ओर। देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन क्या दे रहा है। सेवनटीन दे रहा है x plus two integration x plus two upon under root x square minus one d x, ये दे रहा है हमें। इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, x upon under root x square minus one d x plus इस टू को लिख सकते हैं टू इंटू वन, मतलब वन को अंदर कर दो, x square minus one d x. यहाँ तक बात क्लियर हुई। इस टाइप का पीछे कर चुके हैं क्वेश्चन। अब इसको मान लेंगे टी, माना x square minus one equal t, अवकलन करेंगे। जब अवकलन करेंगे तो इसका होगा टू एक्स, इसका हो जाएगा जीरो, डी एक्स बराबर डी टी के। हमें केवल एक्स डी एक्स चाहिए तो एक्स डी एक्स बराबर one upon two d t के। तो इस वाले की जगह लिख देंगे one upon two, x d x हट गया तो वन अपॉन टू ये आ गया डी टी अपॉन ये आएगा रूट टी और प्लस टू इसका करेंगे तो ये देख रहे हैं ये फार्मूला बन रहा है, बस यहाँ पे जहाँ पे ए है यहाँ पे बन रहा है वन, तो वही लगा देंगे formula log x plus under root x square minus a का स्क्वायर प्लस सी। इसका जैसा कि अभी हम लोगों ने किया था, तो अभी किया था तो क्या आया था root t upon one upon two. इसके जस्ट पहले किया था समाकलन two log x plus under root x square minus one plus c. इस दो से दो कट जाएगा, अंडर रूट टी और टी बराबर हम लोगों ने लिया था x square minus one plus two log x plus under root x square minus one plus c. और यही हमारा क्या है इस क्वेश्चन का आंसर है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन कंप्लीट हो गया। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन की ओर। देखते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन। एटीन नंबर जो क्वेश्चन है हमारा वो दे रहा है five x minus two, five x minus two upon One plus two x plus three x square, one plus two x plus three x square d x. अब देख रहे हैं कि इसको हम इसका अवकलन करें तो ऊपर वाला नहीं आ रहा है। देखो इस कंडीशन में इस सवाल को कैसे लगाते हैं समझना। इसमें अब क्या करेंगे, माना five x minus two upon one plus two x plus three x square बराबर a into d upon d x, इस वाले को लेंगे one plus two x plus three x square और प्लस लेंगे बी अपॉन पूरा ये नीचे लिख देंगे one plus two x plus three x square. अब ये तो ये कैंसिल हो जाएगा तो इस तरफ बचेगा five x minus two a, इस तरफ का करेंगे डी अपॉन डी एक्स का मतलब होता है अवकलन, इसका जब अवकलन करेंगे जीरो, इसका करेंगे वन, वन का टू में गुणा करेंगे टू, इसका इसमें तीन दूनी छः, एक घात कम हो जाएगी, केवल बचेगा एक्स प्लस बी। तो five x minus two equal a का अंदर गुणा करेंगे two a plus six a x plus b. तुलना करेंगे दोनों पक्षों की, दोनों पक्षों की तुलना करने पर जब दोनों पक्षों की हम लोग तुलना करेंगे तो इसमें x के आगे दे रहा है सिक्स ए, इसमें x के आगे दे रहा है पाँच, तो a बराबर आ जाएगा पाँच बटे छः। इसमें बिना x वाला दे रहा है टू ए प्लस बी, इसमें दे रहा है बिना प्लस वाला माइनस दो, टू इंटू ए की वैल्यू रखेंगे दे रहा है पाँच बटे छः प्लस बी बराबर माइनस दो, दो से काटेंगे दो तीन छः, तो जो बी की वैल्यू आएगी वो माइनस दो, ये माइनस का पाँच बटे तीन, तीन दूनी छः पाँच ग्यारह, बी बराबर आ गया माइनस के ग्यारह बटे तीन, ये आ गया बी का मान। अब देखो क्या करेंगे, सॉल्व करने के लिए ये वाली साइड लेंगे, इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे यहाँ से लेंगे, इसको लेंगे ए, ए की जगह रखेंगे कितना पाँच बटे छः, पाँच बटे छः को आगे कर दो, इंटीग्रेशन क्या बचा टू प्लस सिक्स एक्स और अपॉन में पूरा जो ये दिया गया था यही पूरा लिख दो, one plus two x plus three x square d x. फिर क्या करते हैं, प्लस का बी लेते हैं, तो प्लस का बी, बी था माइनस ग्यारह बटे तीन, तो माइनस के ग्यारह बटे तीन, इंटीग्रेशन वन अपॉन फिर इसी को क्या करेंगे, इसी को लिख देंगे, तो ये आ जाएगा one plus two x plus three x square d x.
अब देखो इसको कैसे सॉल्व करेंगे। इसको अगर हम लोग टी मान लें तो ये सॉल्व हो जाएगा, तो इसको मान लो टी, माना one plus two x plus three x square बराबर टी के। अवकलन करेंगे अगर, जब अवकलन करेंगे तो ये आएगा जीरो, ये आएगा एक्स, सॉरी ये आएगा टू और ये आएगा दो तीन छः एक्स, डी एक्स बराबर डी टी के, मतलब इतने दोनों को हटा के हम लोग लिख सकते हैं डी टी। तो इक्वल आएगा five by six D T upon ये आएगा टी माइनस ग्यारह बटे तीन। इसमें तो इसको कुछ मान के ऊपर वाला लिख नहीं सकते हैं, तो इसका क्या करेंगे हम लोग, इसको हम लोग पूर्ण वर्ग बनाएंगे, कंप्लीट स्क्वायर करेंगे। तो पूर्ण वर्ग बनाने का तरीका बता चुके हैं आपको, ग्यारह बटे तीन वन अपॉन, सबसे पहले इसमें तीन कॉमन ले लो, क्योंकि यहाँ पे क्या होना चाहिए, केवल एक्स स्क्वायर, जब तीन कॉमन लेंगे मतलब तीन का गुणा तीन का भाग, तो तीन का भाग इसमें देंगे एक्स स्क्वायर, तीन का भाग इसमें देंगे दो बटे तीन एक्स, तीन का भाग इसमें देंगे तो आएगा एक बटे तीन डी एक्स। यहाँ तक बात समझ में आई? अभी तक जो पूर्ण वर्ग बना रहे थे उसमें क्या होता था, यहाँ केवल एक्स स्क्वायर होता था, तो इसलिए क्या किया यहाँ पे केवल एक्स स्क्वायर करने के लिए तीन का भाग दिया। जब तीन का भाग देंगे तो तीन का हमें गुणा भी करना पड़ेगा। तो ये पाँच बटे छः, वन अपॉन एक्स का होता है लॉग एक्स, तो वन अपॉन टी का लॉग टी माइनस दो बार लिख गया, तो माइनस के ग्यारह बटे तीन त्रिक नौ। अब बताया था पूर्ण वर्ग बनाने के लिए कि जितना x के आगे दिया गया हो उसमें दो का भाग दे देते हैं, तो x के आगे दे रहा है दो बटे तीन, इसमें दो का भाग देंगे दो आएगा, कट गया, एक बटे तीन बचा, एक बटे तीन का स्क्वायर जोड़ना है, इसका स्क्वायर घटाना है, तो एक बटे तीन का स्क्वायर जोड़ेंगे, एक बटे तीन का स्क्वायर घटाएंगे, तो one upon x square plus एक बटे तीन का स्क्वायर जोड़ दिया, दो बटे तीन एक्स और एक बटे तीन का स्क्वायर मतलब एक बटे नौ घटा देंगे, पाँच बटे छः लॉग टी माइनस ग्यारह बटे नौ वन अपॉन। इसके लिए बताया था क्या करते हैं, ये ए यहाँ पे अगर प्लस है तो प्लस के बी, बी की जगह वन अपॉन थ्री का होल स्क्वायर प्लस, इसमें एलसीएम लेंगे नाइन आएगा एलसीएम, तीन से डिवाइड करेंगे तीन बार जाएगा, नौ से डिवाइड करेंगे एक बार जाएगा तो ये एक आएगा इंटू डी एक्स। तो ये आ गया पाँच बटे छः लॉग टी माइनस ग्यारह बटे नौ इंटीग्रेशन वन अपॉन ये आएगा x plus one upon three का होल स्क्वायर, ये आएगा दो बटे दो मतलब रूट टू बाई थ्री इतने का होल स्क्वायर डी एक्स। अब देखो इसको कैसे सॉल्व करेंगे।
यहाँ पे लिखे दे रहे हैं इसको पाँच बटे छः लॉग टी माइनस ग्यारह बटे नौ। इसके लिए बताया one upon a square upon x square का एक होता है टेन इनवर्स का, तो इसमें लगाएंगे कौन सा टेन इनवर्स वाला फार्मूला लगाएंगे, तो ये आएगा, ये पहले से दे रहा था ग्यारह बटे नौ होता है वन अपॉन ए, ए की जगह दे रहा है root two upon three tan inverse x upon a, x की दे रहा है x plus one upon three और ए की जगह दे रहा है two upon root three, root two upon three. इससे काटेंगे तीन त्रिक नौ, तो ये आएगा पाँच बटे छः लॉग टी। टी की वैल्यू रखेंगे, टी बराबर हम लोगों ने कितना माना था one plus two x plus three x square, one plus two x plus three x square minus ये ग्यारह बटे three root two tan inverse, ऊपर थ्री एल सी एम लेंगे तो आएगा थ्री एक्स प्लस वन, नीचे बचेगा ये रूट टू और इसका जो तीन है वो इसका तीन कट जाएगा प्लस सी। ये हमारा क्या आ गया, इसका आंसर आ गया। ये हमारा क्या है आंसर। वीडियो को एक बार इसको दोबारा से देख लेना क्योंकि लंबा क्वेश्चन है, थोड़ा समझ में हो सकता है पहली बार में ना आए, तो इसलिए वीडियो है, रिकॉर्डिंग है, तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। इसको दोबारा तिबारा समझना, फिर भी ना समझ में आए तो एक बार कमेंट्स करके बताना ज़रूर।